दोस्तों, Tezpur university के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर के आ गया हूं। जो भी CUET PG के एस्पिरेंट्स हैं उन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, because CUET PG का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है एंड उसी के बाद से जो है यहाँ पे Tezpur university ने जो है अपना registration प्रोसेस जो है अब फाइनली यहाँ पे स्टार्ट कर दिया है, यानी काउंसलिंग का प्रोसेस जो है Tezpur university के लिए अब फॉर PG के लिए जो है स्टार्ट हो चुके हैं यहाँ पे। तो बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, यहाँ पे इस वीडियो में बताऊंगा किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप जो है आपको Tezpur university के लिए यहाँ पे registration करना है। उसी के साथ साथ दूसरी चीज़ें बताऊंगा, एंड डेट क्या है, यानी Last date क्या है आपका यहाँ पे registration के लिए एंड कितना फ़ी आपको पे करना पड़ेगा Tezpur university के लिए। जैसे कि आपसे पता है Tezpur university one of the best central university है इंडिया की, तो यहाँ पे आपको जो है registration जरूर करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। यहाँ पे अगर आप सबसे पहले Courses के बारे में आपको बता दूं, सबसे पहले कौन-कौन से CUET PG का Courses जो है आपका Tezpur university provide कर रही है, उसमें सबसे पहला बैचलर ऑफ एजुकेशन है, जिसमें जो है चार सेमेस्टर के जो है Courses हैं। यहाँ पे जो फोर लिखा हुआ है, यहाँ पे सेमेस्टर ड्यूरेशन के बारे में जो है बताया गया है। नेक्स्ट आपका एमए के Courses है, जिसमें आपका एमए इंग्लिश, यहाँ पे linguistics, language technology, cultural studies, sociology, mass communication, journalism, communication for development, Hindi, social work, education and यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे आसामी, इन सभी Courses को प्रोवाइड कर रही है। ये भी चार सेमेस्टर के हैं। MSc in mathematics, chemistry, physics, environmental, environmental science के रिगार्डिंग जो यहाँ पे चार सेमेस्टर है। यहाँ पे एमटेक इन बायो इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसमें आपका C E, C S C, E L D T, energy, I T, F E T, M E जो है यहाँ पे प्रोवाइडेड है। उसके बाद मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर रही है। यहाँ पे मास्टर ऑफ टूरिज्म एंड यहाँ पे ट्रेवल मैनेजमेंट जो है एम टी टी एम वो भी प्रोवाइड कर रही है। मास्टर ऑफ लॉज भी प्रोवाइड कर रही है, M, L L M and उसके बाद में जो है आपका M com and P G diploma in women studies या फिर जो है ट्रांसलेशन हिंदी, ये सभी जो है दो सेमेस्टर के यहाँ पे Courses हैं एंड बाकी चार सेमेस्टर के Courses ये सभी चीज़ जो है प्रोवाइड कर रही है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर registration जो PG के है वो कब से है, उससे पहले आपको बता दूँ यहाँ पे कोर्स के फ़ी के लिए जो है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ लगेगा आपका यहाँ पे for general E W S and यहाँ पे जो है आपका ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए एंड यहाँ पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ लगेगा S T S C and P W category के स्टूडेंट्स के लिए इतना रुपीज़ आपको देना पड़ेगा। अब दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या है, एप्लीकेशन जो आपका ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो चुका है फॉर PG के लिए एंड Last date जो है आपका यहाँ पे PG के लिए नाइन ऑफ यहाँ पे जो है अक्टूबर यहाँ पे Last date है। तो नाइन ऑफ अक्टूबर तक यहाँ पे यहाँ पे PG के लिए जो है registration कर सकते हो। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा किस तरीके से जो है आपको यहाँ पे काउंसलिंग के लिए जो है registration करना है। तो इसके लिए चलिए चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसमें स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा किस तरीके से जो है आपको registration करना है। तो गाइस जैसे कि आप चेक कर सकते हो, हम यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे चले आए हैं यहाँ पे। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे login, new registration and how to apply का जो है आपको यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट ऑप्शन यहाँ पे नजर आ रहा है। उससे पहले आप सभी को मैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर कर दूँ। यहाँ पे डाउनलोड स्लाइड करोगे तो इसमें सबसे पहले आपका एडमिशन अनाउंसमेंट के बारे में बताया गया है, then online registration process CUET PG के बारे में बताया गया है। तो सबसे पहले जो है आपको क्या करना है, यहाँ पे जो आपका न्यू registration है, ओके, ये न्यू registration जो आपको नज़र आ रहा है, इस न्यू registration के ऊपर में जो है सिंपली आपको क्या करना है, क्लिक कर लेना। तो चलिए इसके ऊपर क्लिक करते हैं, चल चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपका जो है एक पेज इस तरीके से जो है आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो जो भी गाइडलाइंस वगैरह है यहाँ पे, उन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे फ़ी वगैरह के बारे में दिया हुआ है यहाँ पे, ओके, कि किस किस कोर्सेज में कितना फ़ी लगेगा। इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए जो है आपका यहाँ पे ट्वेंटी डॉलर लगेगा यहाँ पे। ये सभी चीज़ें आप यहाँ पे ध्यान देना। अब यहाँ पे सबसे नीचे डाउनवर्ड स्लाइड करते जाओगे तो कुछ इंपॉर्टेंट क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए उसके बारे में भी यहाँ पे देखो बताया हुआ बताता हूँ। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए, स्कैन कॉपी ऑफ सिग्नेचर चाहिए, copy of CUET PG admit card या फिर स्कोर कार्ड, या फिर जो है if applying for under CUET PG के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको देना होगा। देन आपका जो है ऑल अकेडमिक ट्रांस यहाँ पे ट्रांसक्रिप्ट यानी सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट चाहिए सेमेस्टर वन से सेमेस्टर सिक्स तक का मार्कशीट। एंड यहाँ पे जो है कॉपी ऑफ वैलिड स्कोर, यहाँ पे देखो ये ये पीएचडी के लिए, ओके, ये आपका पीजी के लिए है, इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। And copy of the relevant category certificate issued by the competent authority if seeking admission under any reserve category, यानी जो है आपको यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट चाहिए। एंड यहाँ पे क्या है, copy of no copy of the sponsorship, यानी जो है नो ऑब्जर्व ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको चाहिए यहाँ पे, issued by the employer if the candidate is employed, okay. इस चीज़ को आप यहाँ पे ध्यान देना। अगर यहाँ पे कैंडिडेट कोई वर्क कर रहा है तो उस चीज़ के लिए आपको ये सर्टिफिकेट, अगर आपको कुछ वर्क नहीं कर रहा तो आपको ये नहीं चाहिए। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्या, separate undertaking for category and appearing qualifying examination चाहिए। अगर आपके पास में भी कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं है तो आप ये चीज़ दे सकते हो। A certificate issued by defence authority that the candidate is the widow, okay. जिस चीज़ के लिए अगर डिफेंस कैटेगरी में अगर आप चाहते हो तो उन चीज़ों का आप यहाँ पे ध्यान देना। सिंपली आप नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, आपको डाउनलोड स्लाइड कर देना है। एंड उसके बाद में जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शन नजर आएंगे, प्रोसीड एंड कैंसिल। सिंपली आपको क्या करना है, आप प्रोसीड के ऊपर में जो है क्लिक कर लेना है, ओके। तो जैसे आप प्रोसीड के ऊपर में क्लिक करोगे तो आपको जो यहाँ पे सारी डिटेल भरने के लिए बोला जाएगा। सबसे पहले first name, then middle name, then आपका यहाँ पे लास्ट नेम आपको फिलअप करना है। देन उसके बाद में जो है आपका email ID, email ID, then उसके बाद में जो है आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। देन उसके बाद में सिंपली आपको पासवर्ड बनाना है, देन कंफर्म पासवर्ड बनाना है, देन आपका यहाँ पे जो ओरिजिन है वो देना है। देन सिंपली आपको यहाँ पे कैप्चर देने के बाद में जो है रजिस्टर कर लेना है। जैसे रजिस्टर करने के बाद में जो है सिंपली आपको क्या करना है, साइन इन के पेज में चले जाना है। आपको एक ईमेल आईडी, देन उसके बाद आपको पासवर्ड नजर आएगा। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर, देन आपको यहाँ पे पासवर्ड दे देना है। उसके बाद में जो है आपको सिंपली यहाँ पे कैप्चा दे देना है। कैप्चा जैसे ही आप दे दोगे उसके बाद में सिंपली आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। लॉगिन करने के बाद में जो है फर्दर आप यहाँ पे आगे के प्रोसेस को जो है कंटिन्यू कर सकते हो। तो इस तरीके से जो है आपको registration करना है यहाँ पे Tezpur university के लिए। एंड इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आप सारी चीज़ें कर सकते हो। एंड इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। और अगर ये अपडेट अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट के अपडेट साथ में नेक्स्ट के वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स।